पित्त प्रकृति अर्थात ऐसे लोग जिनके शरीर में पित्त दोष ज़्यादा होता है और वात और कफ ये दो दोष कम मात्रा में होते हैं, ऐसे लोगों को आयुर्वेद में पित्त प्रकृति कहा गया है। अब पित्त का अर्थ होता है अग्नि या फिर फायर। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि पित्त प्रकृति के लोग का शारीरिक स्ट्रक्चर या उनका हाव भाव कैसा होता है और आप में से कितने सारे लोग पित्त प्रकृति के हैं या फिर नहीं। पित्त प्रकृति को समझने के लिए सबसे जो पहली चीज आपको देखनी चाहिए वो है अग्नि या फिर फायर। ऐसे लोग जो जन्म से ही फायरी नेचर के हैं, अर्थात गर्म नेचर के हैं, जो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हैं, जिन्हें पित्त के कारण गर्मी बहुत लगती है और उस गर्मी के कारण जो बहुत ज़्यादा खाते पीते हैं, ऐसे सारे लोग पित्त वाले हैं। अर्थात पित्त वालों को हमेशा हीट बहुत लगा करेगी, थोड़ी सी भी गर्मी में वो हमेशा तुरंत या फिर पंखा चालू कर देंगे, एसी चालू कर देंगे, या फिर ऐसे लोग जो ठंडी जगह पे रहना तो पसंद करते हैं पर गर्मी में उन्हें समस्याएं होने लग जाती हैं। ठंडी के मौसम में बहुत मज़े से रहते हैं पर जैसे ही गर्मी आई उनकी तबीयत खराब होने लग जाती है। ऐसे सभी लोग आयुर्वेद में पित्त वाले लोग हैं। एक और लक्षण आपको मिलेगा, पित्त की अधिकता होने के कारण ऐसे लोगों का पाचन बहुत स्ट्रांग होता है, डाइजेशन बहुत पावरफुल होता है। तो ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा खाते हैं, कितना भी आप हैवी खिला दो उनको तीन या चार घंटे के अंदर सब कुछ हजम हो जाता है और फिर कुछ खाने के लिए चाहिए। तो ऐसे लोग जिनको आप भुक्खड़ कह सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा खाते हैं, पित्त के कारण जिन्हें प्यास बहुत लगती है, बार-बार पानी पीते रहते हैं, तो बहुत ज़्यादा खाने वाले, बहुत ज़्यादा पीने वाले, ऐसे लोग पित्त वाले हैं। और बहुत ज़्यादा खान पान के कारण उनका पाचन बहुत स्ट्रांग होता है क्योंकि अग्नि उनकी बहुत तेज होती है। तो ऐसे लोग जो बहुत बार मोशन भी जाते हैं, जो मल त्याग बहुत करते हैं, यूरिन बहुत करते हैं और यूरिन और मल में से जिनके स्मेल हमेशा थोड़ी बहुत रहती है, ऐसे लोग पित्त वाले लोग होते हैं। पित्त वालों को पसीना बहुत ज़्यादा आता है और उस पसीने में से विश्र या फिर गंध भी बहुत आती है। ये पित्त वालों का एक विशेष लक्षण है। ऐसे लोग जिनके शरीर का टेम्परेचर हमेशा बढ़ा हुआ रहता है। जब हम वात की बात कर रहे थे तो हमने कहा था कि वात वालों को ठंडी बहुत लगती है, उनका टेम्परेचर डाउन रहता है, पर पित्त वालों का टेम्परेचर बहुत रहता है, उनकी शारीरिक गर्मी बहुत रहती है। इसलिए ऐसे लोग जो आपको ज़्यादातर एकदम हल्के कपड़े पहन के घूमते हुए मिल जाएंगे, ठंडी के मौसम में जो लोग आइसक्रीम खाते हुए आपको मिल जाए, समझ लीजिए कि वो पित्त वाले हैं। एक और विशेष गुण आज से आप जान सकते हैं कि आपके आसपास पित्त वाले है या नहीं, वो है एग्रेशन अर्थात तीक्ष्ण स्वभाव। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं, बहुत जल्दी भड़क जाते हैं और हमेशा मारपीट युद्ध के लिए तैयार रहते हैं।
ऐसे लोग जो किसी से डरते नहीं, कोई भी काम हो वो करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जो एग्रेशन जिनके पास बहुत है, लीडरशिप जिनके पास बहुत ज़्यादा है, वो सारे के सारे लोग हम पित्त वाले कह सकते हैं। पित्त वालों के शारीरिक लक्षण में आपको ज़्यादातर रेड या फिर ताम्र कलर देखने में ज़्यादा मिल जाएगा, अर्थात तांबे का जो कलर होता है या शरीर उनका हल्का सा पीलापन लिया हुआ, इस तरह का कलर उनका होगा। और कान है, आंख है, चेहरा है या फिर हाथ है, वो ज़्यादातर लाल कलर का होगा या रेडनेस उसमें थोड़ी ज़्यादा मात्रा में रहेगी दूसरों के मुकाबले, क्योंकि पित्त का डायरेक्ट संबंध रक्त धातु से है, इसलिए इनका शरीर जो पित्त वाले होंगे वो ज़्यादातर लाल कलर के या उनके शरीर में लाली थोड़ी मात्रा में ज़्यादा दिखाई देगी। अब इसी गर्मी के कारण एक विशेष नुकसान पित्त वालों के लिए आयुर्वेद में कहा है, वो है खालित्य और पालित्य। गर्मी के कारण, हीट के कारण पित्त वालों के बाल जल्दी उम्र में ही या तो सफ़ेद हो जाते हैं या झड़ जाते हैं या दोनों चीज़ें एक साथ होने लग जाती है। तो ऐसे लोग जो 16, 18, 20 इसी उम्र से जिनके बाल बहुत तेजी से झड़ने लग गए, बहुत जल्दी सफ़ेद होने लग गए, या जन्म से जिनके बाल भूरे कलर के हैं, ऐसे लोग पित्त प्रकृति के होते हैं। और पित्त वालों के बाल ज़्यादा लंबे समय तक टिकते नहीं, अर्थात जवानी में ही जिन्हें गंजापन, टक्कलपन ये सब आ जाता है, वो पित्त वाले होते हैं। एक और विशेष चीज आपको मिलेगी कि पित्त वालों के चेहरे पे शाइनिंग, अग्नि के कारण उनके चेहरे पे शाइनिंग ज्यादा होगी, पर इसी के साथ साथ उन्हें बहुत जल्दी झुर्रियां भी आने लग जाती हैं। जो पित्त प्रकृति के लोग होंगे वो यंग एज में ही या तो झुर्रियां पड़ने लग जाएंगी या उनके शरीर में बहुत सारे तिल होंगे। उनके शरीर पे आप देखेंगे जो पित्त वाले होंगे तो तिल जो काले काले स्पॉट होते हैं, मोल्स जो इसे कहा जाता है, वो बहुत ज़्यादा पित्त वालों के शरीर पे पाए जाते हैं। शारीरिक लक्षण में पित्त वालों में आपको उनका शरीर जो है वो मध्यम या फिर मीडियम साइज का मिलेगा। पित्त वाले ना तो बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं ना ही बहुत छोटे, उनका ज़्यादातर मीडियम साइज के वो होते हैं। और पित्त प्रकृति में आप जो भी चीज़ें देखेंगे वो आयुर्वेद में ज़्यादातर मध्यम ही कही गई है। जैसे कि उनकी आंखें हैं ना तो ज़्यादा बड़ी होंगी ना ज़्यादा छोटी होंगी। और पित्त वाले ऐसे होंगे कि जैसे ही लाइट ज़्यादा आएगी या थोड़ी सी भी लाइट आते हैं जिनकी आंख बहुत जल्दी छोटी हो जाती है, जो धूप में जाते ही तुरंत आंखें ऐसी कर लेते हैं, जिन्हें थोड़ी भी लाइट बर्दाश्त नहीं होती, वो पित्त प्रकृति के हैं। पित्त वालों का शारीरिक बल भी मध्यम ही होगा। ऐसे लोग जो शारीरिक काम करते हैं पर मध्यम, मतलब व्यायाम तो करते हैं, जैसे वात वाला व्यक्ति होगा वो व्यायाम करेगा तो वो थोड़े से व्यायाम करते ही, जैसे 10 या 15 पुशअप मारते ही या थोड़ा सा भागते ही थक जाएगा। पित्त प्रकृति वाला जो व्यक्ति होगा अगर वो व्यायाम करेगा तो वो 50 साठ इस तक पुशअप एक साथ मार पाएगा या फिर वो ज़्यादा वात वालों से ज़्यादा भाग पाएगा। तो पित्त वालों का जो शारीरिक बल कार्य करने की शक्ति होती है वो मध्यम होती है। पित्त प्रकृति की जो आप आवाज़ पाएंगे वो तीक्ष्ण पाएंगे, अर्थात जिनकी आवाज़ तेज है, शार्प है, जो बहुत अच्छा बोल सकते हैं, बहुत अच्छा लोगों को समझा सकते हैं, तो वो जो आवाज़ के अंदर एक बॉस वाला जो नेचर होता है कि आवाज़ के अंदर एक खनक होती है, एक आवाज़ लगता है कुछ सुनने में, वो पित्त वालों का होता है। एग्जाम्पल में आप देखें तो शायद जैसे राजीव भाई दीक्षित, इनको आप देख सकते हैं, पित्त प्रकृति उनका नेचर था, तो उनकी जो आप आवाज़ सुनेंगे तो वो उनकी एक आवाज़ आपको सुनने में एक फायर फील होता है, एक लगता है कि इस आवाज़ में कुछ बात है। तो ये जो बॉसी नेचर है या आवाज़ के अंदर जो ये तेजपन है, जो पकड़ है, ऐसा तीक्ष्ण नेचर पित्त वालों की आवाज़ में होता है। पित्त वालों का कलर या तो वो थोड़ा पीलापन तांबे के कलर का या गोरे कलर के वो होंगे। पित्त वालों के शरीर में बाल कम ही पाए जाते हैं। वात और पित्त ये जो दो प्रकृतियां हैं, इनके शरीर पे, चाहे वो सिर पे हो, शरीर पे हो, कहीं भी रोम बाल इनकी मात्रा कम ही संख्या में होती है। और पित्त वालों के तो बाल ऐसे होते हैं कि यंग एज में भी चले जाते हैं। पित्त वालों की जो स्किन होगी वो पतली होगी और हमेशा हीट रहेगी, नाजुक त्वचा होगी, सुकुमार, सॉफ्ट स्किन आप जिसको बोल सकते हैं वो पित्त वालों की होती है और हमेशा गर्म रहती है, हीट रहती है। पित्त वालों को नॉर्मली कॉन्स्टिपेशन ये सब की समस्याएं नहीं होती क्योंकि पित्त के कारण उनका पेट वेट अच्छे से साफ होते ही रहता है। पित्त प्रकृति की नींद भी मध्यम होती है। वात वालों की जब आप नींद देखेंगे तो आप उन्हें अलर्ट पाएंगे कि कोई भी थोड़ा खटपिट हुआ उठ जाएंगे। पित्त वाले उससे थोड़ा कम अलर्ट रहेंगे, मतलब मध्यम नींद। ऐसे लोग जो 24 घंटे में 6 या 7 घंटे सोते हैं और उनके लिए वो काफ़ी है। पित्त प्रकृति वाले व्यक्ति नींद में ज़्यादातर गर्म चीज़ें देखेंगे, जैसे कि सूर्य या फिर बिजली या फिर आग, ऐसी गरम गरम चीज़ें, लाल कलर की चीज़ें, ऐसी कई सारी चीज़ें उन्हें अपने स्वप्न में देखने मिलेगी। महिलाओं में जो अगर महिलाएं पित्त प्रकृति की हैं तो उन्हें उनके साथ ऐसा होगा कि उनका जो मासिक धर्म है वो ज़्यादा मात्रा में आया करेगा या फिर जल्दी आ जाया करेगा, या मासिक धर्म से या वाइट डिस्चार्ज से स्मेल आने का थोड़ा बहुत उन्हें तकलीफ होती रहेगी। महिलाओं के लिए हम प्रकृति की एक अलग सी ही जानकारी देंगे जो कि उनके मासिक धर्म से जुड़ी हुई विशेष तौर पर रहेगी, जिससे आप ज़्यादा अच्छे से अपने आप को समझ सकेंगे। तो पित्त प्रकृति की महिलाओं में मासिक धर्म ज़्यादा मात्रा में आता है, ब्लीडिंग ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं और सफ़ेद पानी या वाइट डिस्चार्ज की समस्या इन तरह की महिलाओं को ज़्यादा होती है। ऐसी महिलाएं जिनको गर्भाशय के आसपास हमेशा कुछ न कुछ इंजरी हो जाती है या फिर पसीना, जो जननांग के भाग है उन सब जगहों पे पसीना बहुत आता है, उस पसीने से दुर्गंध ज़्यादा आती है, ऐसी ज़्यादातर पित्त प्रकृति की महिलाएं होती हैं। तो ये तो था पित्त प्रकृति के कुछ शारीरिक लक्षण, जिससे कि आप इन लक्षणों को मिलाकर जान सकते हैं कि आप या आपके आसपास के लोग पित्त प्रकृति के हैं या नहीं हैं।
अगले हम वीडियो में बात करेंगे पित्त प्रकृति के मानसिक लक्षणों के बारे में, अर्थात पित्त प्रकृति वालों का दिमाग कैसा होता है, किस तरह के वो कार्य करते हैं और किस तरह आप एक्टिविटी देख के या अपनी एक्टिविटी देखकर आप समझ सकते हैं कि आप पित्त प्रकृति के हैं या नहीं हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।